नमस्कार साथियो आप लोग यह सोच रहे होगे कि मैं गाड़ी में बैठके वीडियो क्यों बनाता हूं एक्चुली वर्कलोड बहुत ज्यादा है काम भी करना होता है बीच बीच में थोड़ा कुछ वीडियो बनाके आप लोग को संदेश भी देना होता है बातचीत भी करना होता है तो मौका मिलता नहीं है तो यह सबसे बेटर है गाड़ी के सीशे बंद करो गाड़ी में बैठक परवरी को हम अपना परदर्शन करके यह डिमांड करेंगे कि अभी तक कि इसमें स्टेटर्स रिपोर्ट क्या है किस विशह पे जाच कितने दूर तक पहुंची है जो हमें जानकारी ऑफिसर से चाहिए वह जानकारी हमें आज तक नहीं मिली है उस जानकारी के लिए अपन 20 फरवरी को दिल्ली में करने जा रहे हैं सुषान के जितने भी फैंस हैं जो मुझे सुन रहे हैं मैं उनसे अपील कर रहा हूं आप देश के किसी भी कोने में हो अभी करीब 22 दिन के लगभग है चार तारिक होगी तो अब दिल्ली आने के तैयारी करिए एक साथ चलेंगे एक साथ अपनी पावर अपनी आवाज हम उठाएंगे और हम अथारिटी से अपील करेंगे कि अब तो हमें कुछ जबाब दीजिए कब तक हम सांत बैठें सब लोग एक साथ मजबूती के साथ अगर हम अपनी आवाज को उठाते हैं तो ये हमारे लिए आप सब के लिए औ और हमारे सुषांत भाई के लिए एक बहुत ही बड़ी इंसाफ की लड़ाई में एक मील का पत्थर सावित होगा हमारा ये दिल्ली का प्रोटेस्ट मैं तो ये चाहता हूँ कि आप सब लोग 28 तारीक को दिल्ली पहुंचिए और दिल्ली में हम अपने इस प्रोटेस्ट को शफल बनाए और शुषांत के इंसाफ की जो लड़ाई है जो कई महीनों से लड़ी जा रही है आप शब के द्वारा हमारे द्वारा तो इस लड़ाई को मुकाम तक पहुंचाए और इस मुकाम तक जब तक कि ये लड़ाई हमारी नहीं पहुंचती है तब तक हमें ऐसा ल ये शहरों से या नहीं बड़ा सवाल बनेगा और उसी दिन से 28 फरवरी के बाद से हमारे आंदोलन का ये रूप रेखा ये तै करेगा हम ग्राउंड पे भी लड़ाई लड़ें या हम केवल सोचल मेडिया पे लड़ाई लड़ें तो 28 फरवरी के इंतजार है दिल्ली में